हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 का Lesson-20 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे सामंतवाद पर विभिन्न दृष्टिकोण के बारे में। दोस्तों, अलग-अलग इतिहासकार के द्वारा सामंतवाद पर अलग-अलग अवधारणा प्रस्तुत की गई कि सामंतवाद क्या होता है उनके अनुसार। तो आज के इस लेसन के अंदर हम सिर्फ सामंतवाद को पढ़ेंगे और उनकी अवधारणाओं को पढ़ेंगे कि किस इतिहासकार के द्वारा क्या अवधारणा प्रस्तुत की गई। दोस्तों, ये जो पूरा यूनिट है MHI-01 का, जिसमें लेसन नंबर 20 से लेकर 24 तक है, टोटल 4 से 5 लेसन है। इस पूरे यूनिट के अंदर में हमें सामंतवाद को ही पढ़ना है, सामंतवाद के बारे में ही पढ़ना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट बनता है सामंतवाद का, क्योंकि अक्सर एग्जाम में सामंतवाद से एक ना एक क्वेश्चन बनकर आता ही आता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर में जो हमारा लेसन है, लेसन नंबर 20, इसके अंदर में हम पढ़ेंगे यूरोप में सामंतवाद के उदय संबंधित पिरेन की अवधारणा। आज हम सिर्फ पिरेन की अवधारणा को ही समझेंगे कि पिरेन ने क्या कहा कि यूरोप में सामंतवाद किस प्रकार से उदय हुआ, यूरोप में सामंतवाद आया क्या और यूरोप का सामंतवाद मॉडल है क्या, किस प्रकार का है, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं और पिरेन की अवधारणा को ही हम पढ़ेंगे। एक तरह से आप ये भी कह सकते हो कि आज का जो ये वीडियो है पूरा पिरेन के ऊपर में बेस्ड होगा Part-1 के तौर पर, ठीक है। और उसके बाद हमारा जो Part-2 आएगा उसके अंदर में हम मार्क ब्लॉक की सामंतवादी अवधारणा पढ़ेंगे कि सामंतवाद मार्क ब्लॉक के अनुसार क्या है। और Part-3 के अंदर में हम जॉर्ज डूबी के सामंतवादी क्रांति, उन्होंने जॉर्ज डूबी ने सामंतवादी क्रांति की अवधारणा लेकर आए कि सामंतवादी एक क्रांति के तौर पर उन्होंने देखा, तो सामंतवादी क्रांति है क्या, तो जॉर्ज डूबी के अकॉर्डिंग हम सामंतवादी क्रांति Part-3 के अंदर में पढ़ने वाले हैं। तो आज का पूरा वीडियो Part-1 पे बेस्ड है, तो Part-1 को देखिए, सही से डिटेल में देखिए, लास्ट तक देखिए, जिससे आपको समझ में आए। अगर कोई डाउट होता है तो बेझिझक आप कमेंट करके या फिर किसी भी Social Media platform पर डायरेक्टली पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में सभी Social Media platform के लिंक्स दिए हुए हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी दोस्तों से एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे इस चैनल पे अगर न्यू हैं, न्यू व्यूअर हैं, पहली बार आए हैं, देख रहे हैं, या आप पहले से देख रहे हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। सब्सक्राइब करने से क्या होता है कि हमें मोटिवेशन मिलता है कि हमने किसी के लिए वर्क किया, किसी ने सब्सक्राइब किया, एक नंबर मिलता है जिससे हम अपने आप को आगे प्रेजेंट कर पाते हैं, आगे अपने आप को मोटिवेट करके और अच्छी मेहनत करके वीडियो लेकर आते हैं, ठीक है। आप कंपेयर करोगे जो पहले की वीडियो थी MA History की और आज की वीडियो, बहुत ज़्यादा डिफरेंस मिलेंगी। पीडीएफ बनाने की कोशिश किया जाता है, बहुत टाइम लगता है, तो आपके एक एक सब्सक्राइब से करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो आप हमारे चैनल The E Nub को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। और साथ साथ में अगर आप IGNOU के स्टूडेंट हैं, IGNOU की अपडेट देखते हो कि किस तरह से अपडेट क्या हो रही है कॉलेज के अंदर में, तो उसके लिए नब इन्फो हमारा दूसरा चैनल है, उसको भी जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको टाइम टू टाइम दोनों चीज़ों का अपडेट मिलता रहे कि लेसन्स कौन से चल रहे हैं और IGNOU के अंदर में क्या अपडेट आ रहा है, उसको भी आपको अपडेट मिलता रहे। चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो टॉपिक है आज का, पिरेन की अवधारणा को हम पढ़ेंगे कि यूरोप में सामंतवाद का उदय किस प्रकार से हुआ और पिरेन ने सामंतवाद को लेकर क्या कहा। अब सामंतवाद सबसे पहले होता क्या है, सबसे पहले तो वो समझो, क्योंकि अगर हमें टॉपिक पता हो सामंतवाद कहते किसे, सामंतवाद होता क्या है, तब आप डिटेल में उसको समझ सकते हो।
सामंतवाद को इंग्लिश में हम feudalism के तौर पर देखते हैं, जो फ्यूडल शब्द से बना है, ठीक है। और फ्यूडल शब्द की जो उत्पत्ति है लैटिन भाषा के से हुई, और लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई, तो फ्यूडेलिस शब्द से फ्यूडल शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है। मध्ययुगीन यूरोप में, जो मिडाइवल यूरोप था, उस टाइम में इसका जो इस्तेमाल था, इस फ्यूडल शब्द का इस्तेमाल था, वो कानूनी अर्थों में किया जाता था, कानून के संदर्भ में किया जाता था। जो feudalism शब्द का प्रचार प्रसार जो सबसे तेजी से फैला 18वीं शताब्दी के अंदर में देखा जाता है, जहां पर feudalism शब्द का बहुत तेजी से प्रचार हुआ और वहां पे उपयोग किया जाने लगा। उसका कारण क्या था, तो फ्रांसीसी दार्शनिक बुबेलियो और मॉन्टेस्क्यू करके एक रचना लिखी उन्होंने। उस रचना के थ्रू वहाँ पे सामंतवाद शब्द का उपयोग किया गया और उसका प्रचार वहाँ पे शुरू होता है सामंतवाद का, ठीक है। किसने लिखी थी रचना, तो बुवेलियो ने लिखी थी। देखो कितने भी इतिहासकार के नाम आएंगे ना, इतिहासकार के नाम आपको ध्यान से रखने हैं और उनके जो भी रचनाएं थी उसको भी आपको ध्यान से लिख कर रखना, याद करना है, जिससे आपको कभी भी पूछा जाए तो आप उसको बता सको। तो feudalism शब्द का, जो सामंतवाद शब्द का उपयोग था, प्रचार था, वो 18वीं शताब्दी के अंदर में शुरू होता है। कब होता है, एक फ्रांसीसी दार्शनिक के द्वारा एक किताब लिखी जाती है, रचना लिखी जाती है, जहां पर उसका उपयोग किया जाता है। सबसे पहली बार ये देखा जाता है 18वीं शताब्दी के अंदर में। सामंतवाद पर लिखने वाले आरंभिक इतिहासकार इस शब्द और व्यवस्था को कानूनी पक्ष पर ज़्यादा बल देते हैं, उसको एक कानूनी टर्म के तौर पर, ठीक है, इसको लेके चलते हैं और कानूनी पक्ष पर ही ज़्यादा बल अपनी रचनाओं के अंदर में देखने के लिए मिलता है। वे मुख्य रूप से फीफ, सामंती संपत्ति, फीफ क्या होता है, जिनके पास सामंती की संपत्ति होते हैं ना, उसको हम फीफ के तौर पे देखते हैं, एक अधिकारी, एक अधीनता के तौर पे देखते हैं, जो अधिकार है जिसके पास सभी चीज़ का, ठीक है, वो दासता अधिकार है, उसको हम फीफ के तौर पे यहाँ पे देखते हैं। और सामंतवाद का एक टर्म भी ये माना जाता है, ठीक है। राजकीय सेवा और सेना सेवा और धन धनपति अधिपतियों के न्याय को जोड़कर देखते हैं। देखो यहाँ पे मैंने दो बार बोला आपको कि कानूनी अर्थ में इसका उपयोग किया जाता था और कानूनी पक्ष पर ज़्यादा बल देते थे। कानूनी पक्ष किस प्रकार का, जैसे देखो फीफ क्या होता है, जिसके पास सामंती संपत्ति हो, ठीक है, पूरा धन जायदाद हो जिसके पास, जिसके पास अधिकार हो, जिसके पास पावर हो, अधीनता हो, किसी का दास वास अधीनता हो, ठीक है, राजकीय सेवाएं या सैन्य सेवा अधिपत हो, ठीक है, जिसके पास राजकीय सेवा, जो भी राजा के द्वारा जो सेवाएं दी जाती है राजकीय सेवा हो, सैन्य सेवा हो जो सेना द्वारा सेवाएं दी जाती है, ठीक है, इस तरह की चीज़ें हो, न्याय का पावर हो, उसके पास न्याय करने का पावर हो, तो इन चीज़ों के कारण से जो सामंतवाद जो वर्ड है वो कानूनी पक्ष में देखने के लिए मिलता है। अब देखो ये आपको अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा नॉर्मल सामंतवाद यहाँ पे बता देता हूँ, उसके बाद भारत के नज़रिए से थोड़ा सा सामंतवाद आपको बताऊंगा कि भारत के नज़रिए से सामंतवाद होता क्या है। अब देखो यहाँ तक समझ में आता है। तो मध्ययुगीन इंग्लैंड में और यूरोप में सामंतवाद की प्रथा सबसे ज़्यादा विकसित हुई, इंग्लैंड और यूरोप के अंदर में। इन सामंतों की कई श्रेणियां थीं, जिसमें शीर्ष स्थान पर राजा को माना जाता था, उसके नीचे विभिन्न कोटि के सामंत होते थे और सबसे निम्न स्तर पर जो किसान और दासों को रखा जाता था।
ये रक्षक और अधीनस्थ लोगों का संगठन था, ठीक है। एक तरह से वो अपने आप को रक्षक के तौर पर प्रोटेक्ट करते थे कि हाँ मैं रक्षक हूँ, ठीक है। अधीनस्थ जो उनके नीचे में काम करने वाले लोग हैं उनका संगठन ये माना जाता था। राजा समस्त भूमि का स्वामी माना जाता था, जितने भी भूमि है, भूखंड है, उसका स्वामी के तौर पे राजा को माना जाता था। यह किसी जटिल सामाजिक संगठन को नहीं बल्कि एक प्रकार के संपत्तिगत अधिकारों को अघोषित करते थे। अब देखो, ये नॉर्मल मैंने आपको स्ट्रक्चर बताया कि इंग्लैंड और यूरोप के अंदर में सामंतवाद की प्रथा किस प्रकार की थी, सामंतवाद था कैसा, उनके नज़रिए से ये मैंने आपको डिफाइन किया। अब देखो, भारत के नज़रिए से थोड़ा सा समझते हैं, क्योंकि भारत का नज़रिया भी हमें जानना पड़ेगा कि सामंतवाद होता क्या, और ये भारत वाला जो पक्ष है ना वो ईजिली समझ जाओगी। देखो, भारत, भारत की जब हम बात करते हैं, इंडिया की बात करते हैं, हमारा प्यारा भारत, तो भारत के अंदर में आरंभिक समय से ही भूदान जैसी व्यवस्था प्रचलित थी, जहां पे जमीन का दान किया जाता था। किसको दान करते थे? तो ब्राह्मणों को दान किया जाता था, ठीक है, गरीबों को दान किया जाता था, जरूरतमंदों को दान किया जाता था, और अपनी इच्छा पूरी करने के लिए अलग-अलग तरीके से बसाने के लिए भी, लोगों को दूर से बसाने के लिए भी भूदान जैसी व्यवस्था प्रचलित थी। तो राजा द्वारा क्या होता था, कई बार क्या होता था, कंडीशंस लागू किया जाता था। किसके द्वारा? राजा के द्वारा। मान लो एक व्यक्ति है जो इस खंड का राजा है, ठीक है, इस खंड का राजा है, और राजा को, राजा का जो महल है वो इस कोने पे है, ठीक है। अब राजा के इधर आक्रमण हो गया, अब राजा की सेना जब तक इस साइड आएगी जब तक तो वो एरिया खत्म हो जाएगा। तो राजा ने क्या किया, इस एरिया में एक व्यक्ति को ढूंढा, ठीक है, उस व्यक्ति को ढूंढा, व्यक्ति को बोला कि आज से इधर की जो जमीन है, जो ये वाला भूखंड एरिया है, ये तेरा हो गया, पर कंडीशन है। क्या कंडीशन है कि इस जमीन पे तू क्या करेगा, अपना अधिकार जमाएगा, अधिकार जमाने के साथ साथ इसकी रक्षा भी करेगा। अगर कोई भी बाहरी आक्रमण हुआ, ठीक है, तो तू उससे क्या करेगा, इस जमीन की रक्षा करेगा, मुझे इन्फॉर्म करेगा, जब तक मैं ना पहुंचूं तो उसको संभाल कर रखेगा। दूसरी चीज, इसके बदले में मुझे जब भी जरूरत पड़ेगा तो मुझे सैनिक देगा। कभी मान लो बाहर युद्ध हो रहा है तो उसके लिए मुझे सैनिक देगा, ठीक है। कभी मान लो मुझे पैसे की जरूरत है तो तू पैसे देगा, ठीक है, जरूरत पड़ने पे वो चीज़ें देगा। तो उस व्यक्ति ने बोला कि मुझे क्या बेनिफिट होगा भाई, तो राजा ने बोला देख तुझे तो मैं जमीन दे रहा हूँ, साथ साथ में कुछ राइट्स दे रहा हूँ, अधिकार दे रहा हूँ। तो किस तरह के अधिकार, वो अपना सेना रख सकता है, घोड़े, घोड़े रख सकता है, ठीक है। तो इस तरह के अधिकार भी उसको मिलते थे। तो ये भारतीय संदर्भ में सामंतवाद था, ठीक है। सामंतवाद मतलब होता है छोटा सा, feudalism का मतलब होता है कि छोटा सा भूमि का टुकड़ा, ठीक है। ये भारतीय संदर्भ में, पर जब आप इंग्लैंड और यूरोप के संदर्भ में देखते हो तो कुछ इस तरह का होता है कि जहाँ पे श्रेणीगत बटे हुए थे, किसान, दास, ये सारी चीज़ें आते थे, ठीक है। तो भारतीय संदर्भ में भी सामंतवाद को आपको ध्यान से पढ़ना है, जिसके बाद आप इसको समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा समझ में आया होगा, एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाया, ज़्यादा दिक्कत वाली बात होनी नहीं चाहिए, समझ में आया होगा आपको। अब हम आगे बात करते हैं पिरेन के विचारधारा को, कि पिरेन ने सामंतवाद को लेकर क्या कहा। अब देखो पिरेन की अगर हम विचारधारा की बात करते हैं कि पिरेन ने क्या कहा, तो एक बेल्जियम के इतिहासकार थे, ठीक है, हेनरी पिरेन इनका पूरा नाम था, और ये यूरोप में इस्लामिक प्रसार के सामंतवाद के प्रभाव को, प्रभाव के संबंध में विचारधारा प्रस्तुत करते, करते हैं ये कि इस्लाम किस तरह से इंटरेक्ट है, ठीक है, सामंतवाद को लेकर किस तरह से इस्लाम के प्रसार के कारण से, ठीक है, इस्लाम के सामंत, इस्लाम के प्रसार के सामंतवाद प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, जैसे जैसे इस्लाम का विस्तार हो रहा है उस तरह से सामंतवाद के ऊपर में प्रभाव पड़ रहा है, उसकी विचारधारा यहाँ पे इन्होंने रखी थी। इनकी विचारधारा के दो अलग अलग हिस्से में बटे हुए थे। पहला हिस्सा अगर देखोगे तो मेरोविजियन युग के नाम से जाना गया, जिसके अंदर में क्लासिकी जो परंपरा है वो निरंतरता दिखाई देती है, क्लासिकी परंपरा का निरंतरता वहाँ पे दिखता है। दूसरा जो है इनका माना गया कैरोलिज जो युग था उसको इन्होंने डिफाइन किया कि कैरोलिज युग के अंदर में जो समाज है, जो लोग हैं वहाँ पे, वो मौलिक अधिकारों में उनके परिवर्तन होते हुए यहाँ पे दिखता है। अब देखो ये दोनों चीज़ें अगर आप मान लो बुक्स पढ़ रखे हो, बुक पढ़े हो, तो आपको दोनों चीज़ें समझ में आएगी। अगर आपने बुक नहीं पढ़ा ना तो सारा कुछ ऊपर जाएगा कि मेरोविजियन युग क्या है, कैरोलिंजी युग क्या है, तो आपको ये समझ में नहीं आने वाला है। अगर आपने बुक पढ़ रखा है तो आपको समझ में आएगा। एक चीज़ और आपको यहाँ पे बताऊंगा कि जितने भी यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं सारे आपके बुक के अंदर से उठाए गए हैं, ये नहीं कि किसी बुक में से कॉपी पेस्ट कर दिया गया। आपके बुक पे टाइम देकर एक एक पॉइंट्स को छांट कर जो यूज़ वाले पॉइंट्स हैं उसको यहाँ पे लाया गया है। तो आप हमारे मेहनत को अप्रिशिएट कीजिए, ठीक है। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो से थैंक यू और सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक भी पहुँचाए, शेयर जरूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन हो और हम उस और अच्छे से अपने आप को इम्प्रूव कर सकें और अच्छे से आपके लिए वीडियोज़ बना सकें। अब देखो मेरोविजियन युग की हम बात करें ना तो एक तरह से मान लो मौर्य साम्राज्य हम बोलते हैं भारत के अंदर में। तो मौर्य साम्राज्य मतलब क्या, तो मौर्य द्वारा जो साम्राज्य चलाया गया उसको मौर्य साम्राज्य कहे। तो उसी तरह से मेरोविजियन युग एक तरह की मतलब राजवंश था, जो मेरोविजियन जो वहाँ पे किस तरह से लोग थे, उनकी परंपरा क्या थी, उस तरह से लोग किस तरह से रहते थे, कल्चर क्या था। तो वहाँ पे स्टार्टिंग में क्या दिखता है, क्लासिकी परंपरा के तौर पर देखा गया कि निरंतरता सेम तरीके से चल रहा है। पर जैसे ही वहाँ पे चेंजेस होते हैं, कैरोलिजियन युग के अंदर में आते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे समाज के अंदर में मौलिक परिवर्तन दिखाई देता है, जो अधिकार है समाज का जो स्वरूप है, ठीक है, फंडामेंटल चेंजेस वहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं समाज के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पर दो हिस्सों में अपनी विचारधारा को प्रस्तुत करते हैं हेनरी पिनेर, ठीक है, और इसी के ऊपर में हम पूरा यहाँ पे टॉपिक इसका पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे हम बात करते हैं कि पांचवी से आठवीं शताब्दी तक जो सीरियाई व्यापारी थे, सीरिया के अंदर के जो व्यापारी थे, वो पूरब से, ठीक है, पूरब की ओर से मसाले, कीमती कपड़े, गांजा, गांजा की शराब, ठीक है, उत्तरी अफ्रीका से तेल और मिस्र से पेपरिस और मिस्र से पेपरिस, मिस्र और एशियाई माइनर, ठीक है, से लेकर पश्चिम बंदरगाहों तक लाते थे, ठीक है। इस तरह से मतलब एक लंबा सफर व्यापारी तय करते थे, जो सीरिया होते हुए, मिस्र होते हुए, सीरिया से कई तरह की कीमती चीज़ें, उत्तरी अफ्रीका से तेल वेल, मिस्र से पेपरिस और मिस्र और एशिया के माइनर तक लेकर आते थे, पश्चिमी बंदरगाहों तक वो लेकर आते थे। इस तरह से पूरा व्यापार का स्वरूप चलता था। इस वाणिज्य पर लगाया गया अप्रत्यक्ष कर, जो इनडायरेक्ट टैक्स लगाया जाता था, उसे शाही राजस्व का प्रमुख स्रोत के तौर पर देखा गया कि इंपॉर्टेंट सोर्स है शाही राजस्व का। पिनेर ने माना कि जो पुरातन, जो पुरानी चीज़ें हैं, पुरातन जो परंपरा है, पुरातन परंपरा से अलगाव, ठीक है, अलग होना सबसे बड़ा कारण था उमय्यद खलीफा के तहत अरब मुसलमानों के का तीव्र और अनपेक्षित आक्रमण। जैसे देखो, जो पिनेर ने ये नोटिस किया कि जो पुरातन परंपरा है, जो पुरानी जो कल्चर चलती आ रही है, उससे अलगाव पैदा होता है, इस्लाम धर्म के अंदर में पैदा हुआ। और सबसे बड़ा कारण रहा उसके कारण से जो उमय्यद खलीफा थे, खलीफाओं के बारे में आपने पढ़ा होगा, उमय्यद अली, इन सब के बारे में पढ़ा आपने। तो उमय्यद खलीफा के तहत क्या हुआ कि मुसलमान जो का जो तीव्र अनपेक्षित आक्रमण बढ़ता चला गया, उसके कारण से 650 वर्षों तक जो भूमध्य सागर का गाल समुद्र तट है वो बंद कर दिया गया। ठीक है, गाल समुद्र तट आज के समय में फ्रांस के नाम से जाना जाता है, फ्रांस का जो तट है उसको बोला जाता है, उसको बंद कर दिया गया। व्यापार जो मतलब उसी तट के थ्रू व्यापार होता था उसको बंद कर दिया गया। रीजन ये देखा गया कि जो पुरातन परंपरा है उससे अलगाव पैदा होता चला गया। जो पहले से परंपरा चलती आ रही है, जिस तरह से व्यापार कर रहे थे, यहाँ पे अफ्रीका से ले रहे थे, सीरिया से ले रहे थे, ठीक है, मसाले, कीमती कपड़े, गांजे, तेल, ये सारी चीज़ें लाई जा रही थी। तो उस पुरानी परंपरा को तोड़ते हुए अलगाव पैदा होता है खलीफा के कारण से, उमय्यद खलीफा के कारण से। और उसके बाद क्या होता है, जो अरब के मुसलमान होते हैं वो तीव्र हो जाते हैं, थोड़े से एग्रेसिव हो जाते हैं और अनपेक्षित आक्रमण के तहत, ठीक है, 650 वर्षों से जो भूमध्य सागर का गाल समुद्र तट था उसको बंद कर दिया जाता है। जिसके कारण से क्या होता है कि मार्सिलियस जो पूरा वाणिज्यिक क्षेत्र था वो पूरी सूख जाती है, पूरा धारा सूख जाती है वाणिज्य का, ठीक है, जो व्यापार था वो खत्म हो जाता है एक तरह से। सीरियाई तथा मिस्र तथा फ्रांसीसी संबंध बना रहा, पर इतना होने के बाद भी जो सीरिया और मिस्र का और तथा फ्रांस का जो संबंध है आपस में, रिलेशन है, वो कायम रहा, ये यहाँ पे देखा जाता है। हालांकि बाइजेंटाइन जो बाइजेंटाइन करके जो शाही से नौसेनाएं थी, एजिट नगर और एजिट इटली के दक्षिणी तटों पर जो आक्रमणकारी को भागने में सफलता मिलती है। जैसे ये जो अरब मुसलमान थे, जब ये बंद करते हैं तो आपस में लड़ाई भी होती है, तो बिजेंटाइन की जो शाही नौसेना थी वो इनको भागने में सफलता देती है और उनको आक्रमणकारियों को तट से, अरबी तट से उनको भगा देती है, ठीक है, उनको भगा देती है, जिसके कारण से थोड़ी सी स्थिति नॉर्मल होती है। और 8वीं शताब्दी के आरंभ से इस क्षेत्र में सारी आर्थिक गतिविधियां जो थी बगदाद और अफ्रीका तथा स्पेन जैसे देशों के हाथ, देशों की ओर मुड़ गई। जो मतलब ये पूरा जो क्षेत्र था, जैसे देखो स्टार्टिंग में जो व्यापार किया जा रहा था उमय्यद खलीफा के आने से पहले तक जो व्यापार था वो दक्षिण अफ्रीका हो गया, सीरिया हो गया, मिस्र हो गया, इसके आसपास में घूम रहा था। पर 8वीं शताब्दी के आसपास में जो व्यापार था वो पहले 5वीं शताब्दी के अंदर में हम बात कर रहे हैं, उसके बाद 650 वर्षों तक तो बंद ही रहा, ठीक है। उसके बाद हम 8वीं शताब्दी की अगर हम बात करते हैं तो 8वीं शताब्दी के अंदर में क्या देखा जाता है कि जो आर्थिक गतिविधि जितनी भी थी वो बगदाद और अफ्रीका की ओर मुड़ता चला गया, स्पेन की ओर मुड़ता चला गया, और पूरा जो भूमध्य सागरीय समुदाय था वो इस तरह की एक तरफ शिफ्ट होता चला गया, ठीक है। भूमध्य सागर में अब पूरब और पश्चिम के वाणिज्य और बौद्धिक संवाद का संचार का माध्यम नहीं रहा, ठीक है। जो आपस में जो चीज़ें लेन देन हो जाती थी, एक तरह से मीडियम बनता था कि किस तरह से आपस में हम व्यापार करेंगे, वो धीरे धीरे यहाँ पे खत्म होता चला गया। अब देखो आप अब सोचोगे कई बार, मतलब जब मैं पढ़ रहा था स्टार्टिंग में ये वाला चैप्टर पढ़ रहा था, तो मैं सोचा कि यहाँ पे पूछ रहा है या बता रहा है कि सामंतवाद है क्या, पर इसके अंदर में कहीं भी सामंतवाद का जिक्र ही नहीं कर रहा बंदा, तो सामंतवाद कैसे डिफाइन कर रहा है। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि सामंतवाद का उदय कैसे हुआ, ठीक है, कि कहाँ पर उदय कैसे हुआ, तो यूरोप में कैसे उदय हुआ इसके बारे में डिफाइन कर रहा है। तो यूरोप का रिलेशन दिखाने के लिए वो सीरिया का यूज कर रहा है, मिस्र का यूज कर रहा है, ठीक है, अरब का यूज कर रहा है। रीजन ये है कि अरब में जैसे जैसे इस्लाम का विकास हुआ, ठीक है, इस्लाम के विकास के कारण से अलग अलग तरह के चेंजेस देखने के लिए आए, ठीक है, वहां पे उस पूरे क्षेत्र के अंदर में, ठीक है, चेंजेस के कारण से कई सारे पावर बनकर उभरे, ठीक है, कई सारे देश बनकर उभरे, ठीक है, उन देशों के कारण से यहाँ पे माना गया, उन पावर्स के कारण से माना गया कि सामंतवाद का उदय हुआ। और हेनरी पिनेर सामंतवाद के उदय के रीजंस को यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं कि क्या रीजन है उनके अनुसार जिसके कारण से सामंतवाद का उदय हुआ, ठीक है, समझ में आता है। स्टार्टिंग में जब मैं खुद पढ़ रहा था ना इस पूरे लेसन को, तो मैं खुद समझ कंफ्यूज था कि यार ये क्या चीज़ें चल रही हैं, पूछ वहाँ पे आम रहा है, बता इमली रहा है, बट एंड में समझ में आएगा आपको कि हाँ ये इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें रही, आपको सेम तरीके से यहाँ पे डिफाइन करना होगा। अब देखो, भूमध्य सागर के जो अरब और पूर्व के पश्चिमी वाणिज्यिक था, उनका बौद्धिक संवाद आपस में जो इंटरेक्टिंग इंटरेक्शन था, ठीक है, बातचीत हो, किसी तरह का मीडियम हो जो वहाँ पे व्यापार को चलता हो, वो धीरे धीरे मीडियम रहा नहीं, बंद होता चला गया, संचार वहाँ पे बंद होता चला गया। बल्कि तो विपरीत और अलग अलग सभ्यताओं के बीच में दीवार खड़ा हो गया, ठीक है, जो आपसी व्यापार होता था अरब पूरब और पश्चिम का, उसके बीच में क्या हुआ, एक तरह से दीवार खड़ा हो गया कि उन दोनों से कोई लेन देन रहा ही नहीं। पिरेन के अनुसार यह भी कहा गया कि यह यूरोप में सामंतवाद की स्थापना का पहला चरण था, ठीक है, आगे बढ़ा यहाँ पर पहला चरण के तौर पे ये देखा गया, हेनरी पिनेर के अनुसार ये कहा गया। अब देखो चीजें किस प्रकार से थी कि पांचवी शताब्दी के आसपास में व्यापार हो रहा था, किससे, अरब से व्यापार हो रहा था, फ्रांस का, सीरिया का, मिस्र का, इन सब का व्यापार आपस में हो रहा था, ठीक है, पांचवी शताब्दी के आसपास। उसी समय में क्या होता है कि जो इस्लामिक विस्तार होना शुरू हो जाता है, खलीफाओं का शासन आ जाता है, जिसमें उमैयद, ठीक है, उमैयद जो खलीफा है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। उमैयद खलीफा के आने के बाद जो अरब मुसलमान थे वो क्या हुए, तीव्र हो गए, ठीक है, थोड़े से तीव्र हो गए और अनपेक्षित आक्रमण करना स्टार्ट किया, जहां पर जो भूमध्य सागर का गाल समुद्र तट था, जो आज का फ्रांस के तौर पे जाना जाता है, उसको बंद कर दिया गया। बंद करने से क्या हुआ, बंद करने के बाद क्या हुआ कि जो वाणिज्यिक धारा थी, आपसी जो वहां पे वाणिज्यिक धाता धारा थी मर्सिलेस की, वो पूरी तरह से बंद हो गई, उस पूरी तरह से सूख गई, वहां पे उसका व्यापार खत्म हो गया। सीरिया तथा मिस्र के आपसी संबंध तो बना रहा पर व्यापार वहां पर खत्म हो गया। धीरे धीरे क्या होता है कि अब आक्रमणकारी भी बढ़ते हैं, वेंजेंटाइन नौसेना एग्जिट शहर के जो व्यापार, जो आपसी तनाव का मतलब माहौल बनता है और आक्रमण का दौर शुरू हो जाता है। ये सारा आक्रमण का दौर किसके कारण से माना गया, तो इस्लामिक विस्तार के कारण से माना गया और अलग अलग पावर्स के उदय के कारण से माना गया।
और ये धीरे धीरे क्या हुआ, पावर्स के सोर्स कई सारे सोर्सों में बढ़ते चले गए, छोटे छोटे सोर्स, छोटे छोटे पावर्स के तौर पे जाने जाने लगे, ठीक है। वो व्यापार खत्म होता चला गया और धीरे धीरे व्यापार का जो सोर्स था वो पावर के सोर्स के ऊपर बनता चला गया। उसके बाद ही ये माना गया कि ये पहला चरण या पहला कदम माना गया जो यूरोप के अंदर में सामंतवाद का स्थापना की ओर बढ़ रहा था, ठीक है। समझ में आता है यहाँ पे आपको ये पूरा ये जो सामंतवाद का जो आइडियोलॉजी थी हेनरी पिनेर की, वो मैंने आपको यहाँ पे डिफाइन करी। कुछ चीज़ें और हैं जो नीचे जाना जरूरी है, उसके बारे में भी यहाँ पे हम बात करते हैं। आठवीं शताब्दी में शहरी जीवन और पेशेवर जो व्यापारी थे वो लुप्त होते चले गए, धीरे धीरे खत्म होते चले गए। ऋण जो कर्जा होता था उसका करार पत्र समाप्त हो गए, करार पत्र की अब जरूरत नहीं पड़ रही थी। लेखन का महत्व जो था वो खत्म होता चला गया। सोने के सिक्के के स्थान पर चांदी के सिक्के का प्रचलन शुरू हुआ। अर्थव्यवस्था बाजार का अस्तित्व समाप्त हो गया, ठीक है। उसके स्थान पर साप्ताहिक बाजार लगने लगे जहां लोग अपनी जरूरतों की चीजें खरीदी और बिक्री करते थे। वस्तुओं के आदान प्रदान के लिए विनिमय प्रणाली का प्रचलन आरंभ हुआ, एक वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु दी जाने लगी। प्रमुख आबादी खेती पर निर्भर हो गई, जो पूरी आबादी थी, जो प्रमुख क्षेत्र था आबादी का, वो खेती पर डिपेंड होने लगी। लोग अपने जीवन निर्वाह के लिए आवश्यक वस्तु का उत्पादन करने लगे, खुद ही पैदा करने लगे। व्यापारी कीमती वस्तुओं का व्यापार करते थे, ग्राहक भी सीमित थे। चल संपत्ति का आर्थिक जीवन में कोई महत्व नहीं रह गया। भूमि का स्वामित्व ही सामाजिक अस्तित्व का स्वरूप निर्धारण करता था, जिसके पास जो जमीन है वही उसके सोसाइटी के अंदर में उसको स्टेटस देता था। जो पूरा समाज था कृषि सभ्यता की ओर लौट चुका था और राजनीतिक राजनीतिक सत्ता कृषि पर कब्जा करने वाले भूमियों भूपतियों के हाथ में आ गई थी। जो पूरी राजनीतिक सत्ता थी वो कृषि पे कब्जा करने वाले जो भूपति थे उनके हाथों में चली गई। ये पूरा यहाँ पे आप बता रहे हैं कि विनिमय जो सामंतवाद का इंपैक्ट क्या पड़ रहा है। देखो अब यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने बताया आपको कि सामंतवाद का पहला चरण ये है। पहला चरण जैसे यहाँ पे स्टार्ट होता है, पहला चरण के बाद उसका इंपैक्ट क्या था वो मैंने आपको यहाँ पे बताया, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं यहाँ पे, अब देखो कई सारे इतिहासकारों ने इनकी प्रशंसा करी भाई कि बहुत अच्छा काम किया है हेनरी पिनेर ने, बहुत अच्छा से डिफाइन किया है, और वहीं पर बहुत सारे इतिहासकारों ने इनकी आलोचना भी करी। तो कई सारे इतिहासकारों का ये मानना था और ये मानने से उन्होंने इनकार किया कि यूरोप में सामंतवादी जो विकास है वो इस्लाम ने इतनी निर्णायकपूर्ण भूमिका निभाई, मतलब इस्लाम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा यूरोप के अंदर में सामंतवाद के विकास को लेकर। बहुत सारे इतिहासकारों ने इसको मानने से इनकार कर दिया, खास तौर पर जबकि भूमध्य सागर में वाणिज्यिक पर प्रतिबंध लगाने की किसी सक्रिय अरब नीति का कोई संतोषजनक प्रमाण नहीं मिलता है। ये भी माना जाता है जो 650 वर्षों तक जो भूमध्य सागरीय का व्यापार क्षेत्र था उसको बंद किया गया। अगर वो बंद नहीं किया जाता तो शायद कभी भी सामंतवाद का उदय यूरोप में होता ही नहीं। ये हेनरी पिनेर की अवधारणा थी। पर कई सारे इतिहासकार ये भी मानते हैं कि प्रतिबंध लगाने का कोई एक संतोषजनक प्रमाण नहीं मिलता, ऐसा नहीं मिलता कि बंद हुआ और उसी के कारण से हो गया, इसको एक प्रमुख रीजन मान के चले। पर हेनरी पिनेर ये कहते हैं कि जैसे ही बंद हुआ आर्थिक तौर पर उसको झटका लगा, बंद होने के कारण से क्या इंपैक्ट रहा, तो ये सारा इंपैक्ट जो मैंने बताया वो यहाँ पर आ गया कि शहरी जीवन और पेशेवर व्यापारी लुप्त हो गए, ऋण और करार पर समाप्त हो गए, लेखन का महत्व घट गया, सिक्के के सोने के सिक्के के स्थान पर चांदी के सिक्के का स्टार्ट हुआ, अर्थव्यवस्था में बाजार की जगह साप्ताहिक बाजार हो गया। तो ये सारे इंपैक्ट हुए उस व्यापार को, भूमध्य सागर का जो व्यापार क्षेत्र था उसको बंद होने के बाद से। तो हेनरी पिनेर के अनुसार क्या था कि इस रीजन से यहाँ पे इस्लाम का बड़ा रोल रहा, जिसके कारण से यूरोप के अंदर में सामंतवाद आया। पर वहीं पर कई सारे इतिहासकार थे जिन्होंने इसको मानने से इनकार कर दिया। हेनरी पिनेर की आलोचना इसलिए भी की जाती है कि उसने रोमन संसार की सांस्कृतिक एकता और मेरोविजियन गाल का आर्थिक जीवन में पूर्व वाणिज्यिक और भूमिका पर जरूरत से ज़्यादा बल दिया। ठीक है, जो पूरा जो उन्होंने समझाया उसके अंदर में आप देखोगे तो रोमन संसार की जो सांस्कृतिक एकता थी उसके ऊपर में डिफाइन किया उन्होंने। ठीक है, मेरोविजियन गाल जो फ्रांस का पूरा जो फ्रांस का क्षेत्र है उसके आर्थिक जीवन की पूर्ति जो मतलब जो 650 में बंद किया गया था, 650 वर्षों के लिए जो पूरा बंद किया था, 650 में जो बंद किया गया भूमध्य सागर का व्यापार क्षेत्र, ठीक है, जो गाल वो फ्रांस के अंदर ही आता था, उसके आर्थिक वाणिज्यिक भूमि प्रसार को ही इन्होंने ज़्यादा अच्छे से डिफाइन किया। तो कई सारे जो इतिहासकार थे उन्होंने बोला कि ये एक तरफा सोचकर बोला जा रहा है, एक ही तरीके का बता रहे हैं, बाकी चीज़ें बता ही नहीं रहे। ठीक है, तो यहाँ पे उसके विरोध भी करते हैं। ठीक है, कैरोलिजियन युग के बारे में अगर आप पढ़ते हो तो वहाँ पे वाणिज्यिक प्रसार पर उन्होंने ज़्यादा बल दिया कि किस तरह से कैरोलिजियन युग के अंदर में वाणिज्यिक प्रसार हो रहा था, ये वहाँ पे इन्होंने बताने की कोशिश करी। एम साहब करके एक ना इतिहासकार रहते हैं जिन्होंने बहुमूल्य वस्तुओं के व्यापार पर किए अपने अध्ययन में ये दिखाते हैं कि भूमध्य सागरीय व्यापार को उतनी बाधा नहीं पहुंची, वह पूरी तरह से बंद नहीं हुआ। और पेरेन का मानना ये जैसे मतलब जिस तरह से पिनेर ने बताया कि भूमध्य सागरीय व्यापार के बंद होने से किस तरह से नुकसान हुआ, किस तरह से इस्लाम के कारण से आ, सामंतवाद का उदय हुआ, हेनरी पिनेर ने ये माना। पर एम साहब ने ये बताया कि ये जो पिनेर की अवधारणा थी कि इसके बंद होने से ये चीज़ें हुई, तो ये बोलते कि उतना बंद ही नहीं हुआ, उतनी ज़्यादा बाधा पहुंची नहीं, ठीक है, व्यापार पर उतना ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा ही नहीं, ये एम साहब का मानना था। उसी तरह से एक और इतिहासकार आते हैं आर एस लोपेस, जिन्होंने एक बुक लिखी थी बर्थ ऑफ यूरोप, यूरोप का जन्म किस प्रकार से हुआ। दूसरे एक और इतिहासकार थे एफ एल गैनसेफ, ठीक है, इन्होंने एक और बुक लिखी थी the Carolingian and the Frankish age करके, feudalism करके उन्होंने एक बुक लिखी थी। इसमें यह दिखाया गया कि 8वीं और 10वीं शताब्दी के बीच का जो भूमध्य सागरीय बंदरगाह थे वो काफ़ी कुछ व्यापार हो रहा था वहाँ पर, ये वहाँ पर दिखाने की कोशिश करी। जैसे जो हेनरी पिनेर थे उन्होंने जो भी बातें बोली उसको काटने के लिए यहाँ पे उन्होंने अपनी बुक में दिखाया कि 8वीं और 10वीं शताब्दी के बीच में भूमध्य सागरीय जो बंदरगाह थे वहाँ पर व्यापार हो रहा था, उन्होंने ये डिफाइन यहाँ पे किया।
इसके बावजूद हेनरी पिनेर के इस शोध के निश्चित रूप से आर्थिक प्रमाणों को गौर करने की परंपरा की शुरुआत हुई, ठीक है। इससे हेनरी पिनेर से पहले कोई भी व्यक्ति आर्थिक प्रमाणों पर गौर नहीं करता था, आर्थिक इंपैक्ट को नहीं देखता था, पर हेनरी पिनेर के कारण से क्या हुआ, सामंतवाद और अलग-अलग टॉपिक्स को लेकर आर्थिक जो प्रमाण होते थे उसके ऊपर भी गौर किया जाने लगा, उसकी परंपरा का स्टार्ट हो जाता है। इसके अलावा उसने ऐतिहासिक प्रश्नों के द्वारा नए द्वार खोले, नए दिशाओं में अनुसंधान का प्रवृत्ति पैदा किया। देखो, पहले जो अनुसंधान अनुसंधान किए जाते थे, रिसर्च किए जाते थे, वो एक ही दिशा में सीमित होते थे, पर हेनरी पिनेर के बाद अलग-अलग दिशाओं में भी उसको किया जाने लगा, ठीक है। जैसे पहले कभी भी आर्थिक प्रमाणों के बेसिस पे जोर नहीं दिया जाता था, किस इम्पैक्ट क्या है उसको नहीं देखा जाता था, पर हेनरी पिनेर के बाद यहाँ पर आर्थिक प्रमाणों का भी जोर दिया जाने लगा। तो दोस्तों हमारा ये टॉपिक यहीं पर ख़त्म होता है, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और आप सभी स्टूडेंट्स से एक बार वापस से मैं रिक्वेस्ट यही करूंगा कि हमारे चैनल The E Nub को और The E Nub Info को जरूर सब्सक्राइब करें। आप हमारे The E Nub चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं एक छोटा सा अमाउंट पे करके उनतीस रुपये का, जिसके बाद आप कोई भी क्वेश्चन किसी भी समय पूछ सकते हो डायरेक्टली। बहुत सारा आपको बेनिफिट मिलेगा टाइम के लिए, आगे वाले आने वाले समय के लिए। तो फ्रेंड्स मैं vishwajeet singh यहीं पर वीडियो को अंत करता हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, फीडबैक दें अपना, ठीक है। आपका एक एक जो सब्सक्राइब होता है, एक एक कमेंट होता है, एक एक लाइक होता है, वो हमें मोटिवेट करता है और अच्छी वीडियो बनाने के लिए। और वीडियो को अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डायरेक्टली टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। व्हाट्सअप ग्रुप के लिए मैसेज कीजिए, मैं लिंक दे दूंगा, व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। ट्वेंटी फोर इंटू कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो मुझसे डायरेक्टली, या फिर अपनी डाउट को भी सॉल्व कर सकते हो। चलिए friends, bye bye, take care, all the best.